कल रातरी में थाना विसरक अंतरगत एक स्कॉर्पियो सवारीवक की हत्या कर दी गई थी इसकी सूचना थाना विसरक को प्राप्त हुई थी इसमें F.I.R. पंजीकरत की गई और उसी क्रम में आज एक एस्पाल नाम के वेक्ति को हिप्पली सिरासत में लिया गया है और जो जानकारी एस्पाल से प्राप्त हुई है उस क्रम में एस्पाल मृतक के साथ बगरवाली सीट पर बैठा हुआ था और इन दोनों के दोरा शराप पिल गी उसके बाद एस्पाल ने अपने दो साथियों को बला करके इसमें एक संजे और दूसरा संजे का दोस्त है जो हैरियर गाड़ी से आये थे बला करके और इसकी जो मंजीत है इसकी हत्या कर दीती है उसके बाद ये जो हैरियर गाड़ी में एस्पाल बैठ करके और वहां से चला गया था उसी क्रम में आज एसपाल को पुलिस इरासत पे लिया गया है एसपाल के कबजे से तीन लाइसेंसी असलहे एक दुनाली एक राइफल और एक रिवल्वर बरामद हुआ है और जो इसका पिस्टिल था वो संजे के पास है जैसा कि इसके दोरह बताया गया है इसमें जो कारण निकल के आया है वो प्रॉपटी से संबंदित इनका आपस में मन मुटाव था ये दोनों तीनों लोग प्रॉपटी का काम करते थे जिसमें किसी जमीन को विकवाना और उससे जो ब्रोकरेज मिलती थी वो आपस में बारते थे विगत कुछ दिनों से इसपाल जो है वो मरतक से छुपद चल रहा था क्योंकि कुछ प्रॉपटी इसको दिखवाने के एवज में जो पैसा मिलना था वो इसके द्वारा इसपाल को नहीं दिया गया